जार्डन में एरान समर्थित आतंकियों के हमले में अमेरिका सेना के तीन जान मारे गए हैं, जबकि कई घायल हो गए हैं अमेरिकी राज़पती जो बाईडन ने एक बयान में कहा कि अमेरिका हमलावरों की जिम्मbardziejताय करेगा अमेरीकी सेंट्रल कमान ने एक बयान जारी कर 25 जवानों के घायल होने की बात कही है राश्टपती बाइडन ने इरान समर्थित लड़ाकों के हमलों की बात कही लेकिन इसके लिए किसी खास समूह का नाम नहीं लिया अमेरीकी अधिकारी ये पता लगाने में जुटे हैं कि हमले में किस समूह का हाथ है अमेरीकी सैनिक पर हमले के लिए इरान समर्थित समूहों को जिम्मदार ठहराते हुए बाइडन ने कहा कि फिलाल हम हमले की जानकारी जुटा रहे हैं और हमारा मानना है कि सीरिया और एराक में सक्रिय इरान समर्थित आतंकवादी समूहों ने इस हमले को अंजाम लिया है वाइट हाउस से जारी बयान में बाइडन ने कहा कि अमेरिका आतंकवाद से लड़ने की अपनी प्रतिबधता को आगे बढ़ाएगा इसमें कोई संदे नहीं है कि हम हमले के लिए सभी जिम्मदार लोगों को अपने तरीके से जवाब दे ठहराएंगे